नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है 26 मई 2020 और 26 मई 2020 से जितने भी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो क्वेश्चन रखा है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, राज्य के किस कॉलेज में वशिष्ठ नारायण जी के नाम पर Vashisht Narayan research centre for mathematics science स्थापित किया जाएगा? तो Vashisht Narayan research centre for mathematics science स्थापित किया जाएगा पटना साइंस कॉलेज में। ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और इसमें देश विदेश के वैज्ञानिक प्रोफेसर मैथमेटिक्स और मैथमेटिक्स और भौतिकी पर रिसर्च करेंगे और साल में दो बार विश्व भर के वैज्ञानिक यहाँ जुटेंगे तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जर्नल का भी प्रकाशन किया जाएगा। और इस सेंटर को बनाने में 10 करोड़ रुपए की लागत आएगी। अब चलिए वशिष्ठ नारायण जी का नाम आया है तो चलिए इनके बारे में कुछ जान लेते हैं। तो वशिष्ठ नारायण सिंह जी का जन्म 2 अप्रैल 1942 को बिहार के भोजपुर जिला में बसंतपुर नामक गांव में हुआ था। लोग इन्हें वैज्ञानिक जी कहकर भी पुकारते हैं। 1969 में इन्होंने कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय से गणित में पीएचडी की और वाशिंगटन विश्वविद्यालय में एसोसिएट प्रोफेसर बने और चक्रीय सदिश समष्टि सिद्धांत पर किए गए उनके शोध कार्य ने उन्हें भारत और विश्व में प्रसिद्धि दिलाई। वशिष्ठ नारायण सिंह ने आइंस्टीन के सापेक्ष सिद्धांत को चुनौती दी थी और उनके बारे में मशहूर है कि नासा में अपोलो की लॉन्चिंग से पहले जब 31 कंप्यूटर कुछ समय के लिए बंद हो गए थे तो कंप्यूटर ठीक होने पर उनका और कंप्यूटर का कैलकुलेशन एक आया था। ठीक है, जिससे इनको और प्रसिद्धि मिली। अब दोस्तों और उसके बाद दोस्तों लंबे समय तक बीमार रहने के कारण 14 नवंबर 2019 को इनकी मृत्यु हुई। जस्ट पिछले साल नवंबर में इनकी मृत्यु हुई है। अब दोस्तों ये थे भोजपुर जिला के, तो चलिए भोजपुर जिला के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा आपका भोजपुर जिला। अब देखिए भोजपुर जिला किस किस जिला से सट रहा है। तो भोजपुर जिला के अगर उत्तर में देखा जाए नॉर्थ साइड में तो ये सारण से सट गया है, ठीक है। और साउथ साइड में अगर देखा जाए तो ये रोहतास और अरवल से सटा हुआ है। और भोजपुर जिला के अगर ईस्ट यानी पूरब में देखा जाए तो ये पटना से सटा हुआ है और पश्चिम में यह बक्सर से सटा हुआ है, ठीक है। अब चलिए भोजपुर वाले के भोजपुर जिला के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। तो दोस्तों भोजपुर जिला जो ये पटना प्रमंडल के अंतर्गत आता है और पटना प्रमंडल के अंतर्गत छह जिला आता है, पटना, नालंदा, भोजपुर, बक्सर, रोहतास और कैमूर।
और भोजपुर जिला का जो मुख्यालय है ये आरा में है। भोजपुर जिला का अगर क्षेत्रफल का बात किया जाए तो दो हज़ार तीन सौ पंचानवे वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या हो गया सत्ताईस लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ सात व्यक्ति। जनसंख्या घनत्व हो गया एक हज़ार एक सौ उनचालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर और साक्षरता दर है भोजपुर जिला का सत्तर दशमलव सात चार प्रतिशत। और यहाँ का लिंगानुपात का अगर बात किया जाए तो नौ सौ सात महिला प्रति एक हज़ार पुरुष यहाँ लिंगानुपात है। भोजपुर जिले से प्रमुख नेशनल हाईवे जो गुजरता है वो एन एच तीस और एन एच चौरासी है। भोजपुर जिला पहले शाहाबाद के अंतर्गत आता था, जिसको सन उन्नीस सौ बहत्तर में बांटकर भोजपुर और रोहतास नामक दो जिला बनाए गए। भोजपुर जिला में ही जगदीशपुर नामक जगह है, जहाँ के वीर कुंवर सिंह थे, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में अहम भूमिका निभाए थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार के किस व्यक्ति के नाम पर माई स्टैम्प योजना के तहत डाक टिकट जारी कर उसे माई स्टैम्प सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो माई स्टैम्प सम्मान से सम्मानित किए गए हैं ज्योति पासवान। ठीक है, अभी बहुत ही चर्चा में है ज्योति जी, जो कि गुरु गुरुग्राम से दरभंगा अपने पिताजी को साइकिल पर बैठाकर 1200 किलोमीटर साइकिल चलाई थी सात दिनों में, जिस कारण इनको पूरे भारत के साथ साथ पूरे विश्व में इनको प्रसिद्धि मिल चुकी है। और दरभंगा प्रमंडल के डाक अधीक्षक उमेश चंद्र प्रसाद ने माई स्टाम्प योजना के तहत ज्योति की तस्वीर वाली स्टाम्प टिकट जारी किया। डाक अधीक्षक ने गंगा जल, विजय का प्रतीक टोपी व एलईडी बल्ब देकर ज्योति को सम्मानित किया तथा इक्यावन सौ रुपये का चेक प्रदान भी किया। साथ ही बहुत सारे संस्था के द्वारा ज्योति को आर्थिक सहायता भी प्रदान की जा रही है और अबोध देवी सम्मान से भी सम्मानित किए जाएगी ज्योति पासवान। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य में कोरोना से मरने वाले के आश्रितों को कितना रुपया सहायता राशि प्रदान की गई है? तो राज्य में जितने भी कोरोना से मौत हुई है उन सभी के आश्रितों को चार चार लाख रुपया, ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया, चार चार लाख रुपया, ठीक है, सहायता राशि प्रदान की गई है। और राज्य में अभी तक कोरोना से तेरह लोगों की मौत हो चुकी है और सभी तेरह लोगों के आश्रितों को चार चार लाख रुपए का सहायता राशि प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार की टॉप टू टोटल योजना के तहत किसानों को कितना फीसदी परिवहन अनुदान दिया जाएगा? परिवहन अनुदान दिया जाएगा। तो टॉप टू टोटल योजना के तहत दोस्तों पचास प्रतिशत का परिवहन अनुदान दिया जाएगा, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और साथ ही भंडारण के लिए भी पचास प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा किसानों को। इस योजना में टॉप का पूरा नाम टोमेटो, ओनियन और पोटैटो है, यानी टमाटर, प्याज और आलू, ठीक है, मुख्यतः इसी के लिए बनाया गया। लेकिन इस योजना में इस टमाटर, प्याज और आलू के अलावा सारे फल सब्जियों को शामिल किया गया है, ठीक है। और इस योजना में 500 करोड़ खर्च करने का योजना बनाया गया है। अभी यह पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने के लिए राज्य में कितने औद्योगिक क्लस्टर बनाए जाएंगे? तो प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने के लिए राज्य में दोस्तों छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स, ठीक है, सेवेंटी सिक्स ये औद्योगिक क्लस्टर बनाए जाएंगे। और दोस्तों साथ ही प्रवासी मजदूरों के कुशलता के हिसाब से स्वयं सहायक समूह भी बनाया जाएगा और तथा प्रत्येक स्वयं सहायता समूह के अनुदान के तौर पर, समूह को अनुदान के तौर पर 10 लाख रुपए का अनुदान दिया जाएगा, जिसे वे अपना काम शुरू कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राज्य में किस राजनीतिक दल के द्वारा पहली बार संडे फेसबुक लाइव नामक एक अभियान चलाया गया? तो ये चलाया गया है जदयू के द्वारा। ये ऑप्शन इसका सही हो गया। और एक दिन में सोशल मीडिया पर चलने वाला अभी तक का यह सबसे बड़ा आयोजन था। इस इस आयोजन के अंतर्गत जदयू के सभी जिलाध्यक्ष, विधायक व कटिहार, सुपौल, झंझारपुर, नालंदा, गोपालगंज आदि के सांसद एक साथ अपने इलाके के लोगों के साथ फेसबुक लाइव से जुड़े थे। जनता दल यूनाइटेड यानी जदयू भारत का एक प्रमुख राजनीतिक दल है। इसे राज्य स्तरीय राजनीतिक राजनीतिक पार्टी का दर्जा प्राप्त है। और जनता दल यूनाइटेड यानी जदयू का गठन 30 अक्टूबर 2003 को हुआ था। और जदयू अब भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में गठित राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, जिसको एनडीए भी बोला जाता है, तो राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए का घटक दल है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में राष्ट्रमंडल दिवस कब मनाया गया है? तो राष्ट्रमंडल दिवस मनाया गया है 24 मई के दिन। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। राष्ट्रमंडल दिवस रानी विक्टोरिया के जन्मतिथि पर मनाया जाता है, जिनका जन्म 24 मई 1819 में हुआ था। इस दिवस को पहले 1916 के बाद महारानी विक्टोरिया के जन्म उत्सव के रूप में अंपायर डे के रूप में नामित किया गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार के शेखपुरा जिला में खनन के दौरान बौद्ध धर्म की किस देवी की मूर्ति मिली है, जिसे हेरिटेज सोसाइटी की बिहार की अब तक की सबसे बड़ी खोज मानी जा रही है? तो दोस्तों वो मूर्ति मिली मूर्ति मिली है वज्र तारा देवी माँ का। ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। कहीं पर आपको वज्र तारा देवी मिलेगा, कहीं पे आपको तारा देवी नाम लिखा हुआ मिलेगा। ठीक है, तो दोनों ऑप्शन मैंने बता दिया। और बिहार में दोस्तों हाइड्रोलॉजिकल इंजीनियरिंग की अष्टधात्री देवी वज्र तारा का यह प्रथम साक्ष्य है और शेखपुरा के पचना गांव में खनन के दौरान मिला है यह प्रतिमा। तो दोस्तों ये था आज का करंट अफेयर्स। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला क्वेश्चन था, राज्य में कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय त्रिपिटक चैटिंग का आयोजन किया जाएगा? तो अंतर्राष्ट्रीय त्रिपिटक चैटिंग का आयोजन किया जाएगा बोधगया में। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और इसका आयोजन दिसंबर माह में किया जाएगा, दिसंबर 2020 में। और दोस्तों कल का दूसरा क्वेश्चन है, पुलिस के खिलाफ शिकायत दर्ज करने के लिए राज्य में व्हाट्सएप नंबर जारी किया गया है, तो इसकी शुरुआत किस जिला में की गई है? तो यह सीतामढ़ी जिला से शुरू किया गया है। ठीक है, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। तो कल के प्रश्न का सही उत्तर हो गया सी और ए। ठीक है, आज का रिवीजन का क्वेश्चन है, बिहार निवासी किस अर्थशास्त्री को विश्व बैंक के द्वारा साउथ एशिया के climate change and disaster management के प्रैक्टिस मैनेजर के पद पर नियुक्त किया गया है? और आज का दूसरा क्वेश्चन है, ब्रह्मांड के रहस्य और उससे प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन करने के लिए बिहार के किस संस्था ने अमेरिका के एनर्जी नेशनल लेबोरेटरी के साथ समझौता किया है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है।
तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। और दोस्तों, इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो KHABARI APPLICATION पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे प्रतिदिन शाम में इस वीडियो का ऑडियो अपलोड किया जाता है, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। और दोस्तों, KHABARI APPLICATION का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहाँ से आप लोग डायरेक्ट KHABARI APPLICATION के HAMARA BIHAR चैनल पे जा सकते हैं। और दोस्तों, बहुत सारे लोग कमेंट करके बोल रहे हैं मंथली PDF के लिए या मंथली वीडियो के लिए। तो दोस्तों, अप्रैल महीने से मैंने मंथली वीडियो भी बनाना चालू कर दिया है और प्रत्येक महीना के बाद एक मंथली वीडियो जरूर आएगा। और साथ ही PDF तो पहले से ही प्रोवाइड किया जा रहा है, जब से ये चैनल है तब से मंथली PDF प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जितने सारे मंथ है सारे का मंथली PDF का लिंक दिया गया है, आप लोग प्लीज़ वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।